नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज। आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप भी अपना एक क्लाउड किचन रन कर रहे हैं, स्विगी और जोमैटो पे आपके क्लाउड किचन लिस्टेड हैं और आपको ऑर्डर्स नहीं आ रहे हैं, तो किस प्रकार से आप अपने ऑर्डर्स की संख्या बढ़ाएंगे। मेनली यही होता है, हम लोग अपने टाई अप्स कर लेते हैं स्विगी जोमैटो के साथ, बट वहाँ से जो ऑर्डर्स आते हैं वो बिल्कुल ना के बराबर होते हैं या फिर आते ही नहीं हैं। इस वीडियो में कुछ टिप्स मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ ट्रिक्स मैं आपको देने वाला हूँ, कुछ हैक्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, जो कि आप लोगों को इम्प्लीमेंट करने हैं, अप्लाई करने हैं अपने किचन्स के ऊपर, अपने क्लाउड किचन के ऊपर, ताकि आप लोगों की जो ऑर्डर्स की संख्या है वो बढ़ पाए। ये जो भी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ मेरा एक्सपीरियंस है और यहाँ पे कुछ कंटेंट मैंने अपने जो पेड प्रोग्राम्स होते हैं उससे भी निकाल के आप लोगों को दिया है, ताकि आप जो भी बिल्कुल छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं, अपने घर से क्लाउड किचन चला रहे हैं, वो सारी की सारी चीज़ें आप अपने ऑनलाइन किचन पे अप्लाई कर पाएँ और आपके ऑर्डर्स की संख्या वहाँ पर बढ़ पाए। सबसे पहला यहाँ पे जो हैक है वो ये है, जब भी आप अपने मेन्यू स्विगी या जोमैटो पे लिस्ट करते हो तो आप लोग उसके प्राइजेस को इंक्रीज़ कर देते हो, ठीक है। और जनरली एक आप लोग एक रूल रखते हो कि आप सीधा 30% जो प्राइस इंक्रीज़ कर देते हो, क्योंकि वहाँ पे आपको कमीशंस देना पड़ता है, ठीक है। फिर उसके बाद जीएसटी हो गया, कुछ और प्रकार की अगर आप सर्विसेज ले रहे हैं तो आप लोग एक मोटा मोटा हिसाब लगा लेते हो कि भैया मुझे 30% एक्स्ट्रा देना पड़ा है क्लाउड किचन के लिए स्विगी जोमैटो के प्लेटफॉर्म पे, तो मैं जो भी Dishes यहाँ पे लिस्ट करूँगा उनका प्राइस मैं वहाँ पे 30% इंक्रीज़ करके डाल दूंगा। ये बात ठीक है कि आपको वहाँ पे चीज़ें महंगी पड़ती हैं, बट ये नहीं करना चाहिए कि आपको जो सारी की सारी Dishes के प्राइस सेम ही तरीके से कर देनी चाहिए, या फिर मैं बोलूँ कि सारी की सारी जो भी Dishes है उनके प्राइस 30% इंक्रीज़ करके स्विगी जोमैटो पे लिस्ट कर देनी चाहिए। इससे कुछ नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे एक वीडियो मैंने पहले भी बनाई थी किस प्रकार से आप अपना मेन्यू डिज़ाइन करते हैं, जिसमें कि मैंने स्टार Dishes के बारे में बताया था, डॉग Dishes के बारे में बताया था, पजल Dishes के बारे में बताया था। आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा। यहाँ पे ऑनलाइन आपको करना क्या होता है, आपकी जो भी स्टार Dishes होती हैं या जो सबसे ज़्यादा चलने वाली Dishes होती हैं, ठीक है, वहाँ पे आप उनके प्राइस 30% से भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ये नहीं कि आप सबके प्राइस सेम ही कर दीजिए, सिर्फ जो आपकी स्टार Dishes हैं जो सबसे ज़्यादा चलती हैं वहाँ पे आप 30 से ज़्यादा भी मार्जिन रख सकते हैं, 30% से 40-50 भी रख सकते हैं, ठीक है। कस्टमर उसके लिए माइंड नहीं करेगा क्योंकि उस पर्टिकुलर डिश के लिए ही वहाँ पे आ रहा है, क्योंकि वो आपका बेस्ट सेलिंग आइटम है। वहीं जो आपके आइटम्स चलते ही नहीं हैं, जिनको कि मैं डॉग Dishes कह रहा हूँ, ठीक है, या फिर कैश काउ मैं कह रहा हूँ, उन Dishes को आप थोड़ा कम इंक्रीज़ कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे 30% आपको नहीं बढ़ाना है, सिर्फ आपको 15% बढ़ाना है या फिर आपको 10% बढ़ाना है, जिससे कि एटलीस्ट उन Dishes के निकलने के चांसेस तो बढ़ जाएंगे। तो यही स्ट्रेटजी आपको अप्लाई करनी है, ठीक है। आपको Dishes को देखना है, जो Dishes ज़्यादा चल रही है उनके ही प्राइस आपको ज़्यादा इंक्रीज़ करने हैं, सबके सबके प्राइस 30% इंक्रीज़ नहीं कर देने हैं। मैक्सिमम हम लोग यही गलती करते हैं और तभी हमको ऑर्डर्स बिल्कुल भी नहीं आते हैं। दूसरी यहाँ पे जो ट्रिक्स है वो है हमारे डिस्काउंट्स की। मैक्सिमम हम लोग डिस्काउंट देते हैं, दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, और ये एक तरीके से अब एक रूल हो गया, यूनिवर्सल रूल हो गया कि भैया अगर जोमेटो पे मुझे काम करना है तो मुझे डिस्काउंट देना पड़ेगा, ठीक है, जो बिल्कुल एक तरीके से सही भी है। बट हमेशा ही आपको डिस्काउंट नहीं चलाने हैं, क्योंकि डिस्काउंट को अप्लाई करना या लगाना बड़ा इजी होता है कि भाई मैंने इस डिश पे दस परसेंट दे दिए, मैंने उस डिश पे बीस परसेंट दे दिए, बट वहीं आपको उनको कुछ परसेंटेज डिस्काउंट ना देकर उनको कुछ डील या ऑफर करना चाहिए। जैसे कि हमारे बोगो होते हैं, एक के साथ एक फ्री या फिर दो के साथ एक फ्री, ठीक है। इस जो साइकोलॉजी से जो कस्टमर के दिमाग पे ज़्यादा असर पड़ता है और वो सिर्फ दस परसेंट ना बचाने के चक्कर में आपकी डिश को ले लेता है। इससे क्या होता है, जो वो प्राइस वहाँ पे आपके पास देने आया था उस डिश के लिए, वो उससे ज़्यादा पे कर बैठता है। बट वहीं अगर आप सिर्फ डिस्काउंट दे रहे हो तो जो डिश वो लेने आया था उससे कम प्राइस देके वो उस चीज़ को परचेज करता है, ठीक है। तो ऑफर्स कुछ भी हो सकते हैं, आप नए नए प्रकार के ऑफर्स हो सकते हैं, एक के साथ एक फ्री, दो के साथ एक फ्री, ठीक है, तीन के साथ एक कुछ और ज़्यादा बड़ा फ्री। तो आपको अपने हिसाब से वहाँ पे चेक करना है और देखना है कि आप किस प्रकार के ऑफर या डील अपने कस्टमर को वहाँ पे दे सकते हैं। तीसरा, यहाँ पे हम लोग मेन्यू की बात करेंगे। हम लोग जितना भी हमारा इंटायर मेन्यू होता है, जो कि हम लोग ऑफलाइन रन कर रहे होते हैं, जिसमें कि सत्तर से अस्सी Dishes होती है, वही पूरा का पूरा हम लोग अपलोड कर देते हैं। जिस प्रकार से मैंने पहले आपको बताया कि भैया सारी की सारी प्राइसेस जो तीस परसेंट नहीं बढ़ानी है, उसी प्रकार से आपको पूरा का पूरा मेन्यू अपने स्विगी जोमेटो पे अपलोड नहीं कर देना है, क्योंकि जितने भी ऑर्डर आने वाले हैं, जो भी कस्टमर ऑर्डर करेंगे वो मोबाइल में आपको देखेंगे, आपके रेस्टोरेंट को देखेंगे, और मैक्सिमम मैं बोलूँ दस पंद्रह सेकंड, वो भी मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, उतनी ही देर में वो चूज़ कर लेंगे कि भाई उनको क्या खाना है। वहीं हम लोग क्या करते हैं, हम सारा का सारा मेन्यू, ठीक है, हम अगर हम लोग बीस प्रकार के शेक बेच रहे हैं तो बीस शेक हम लोग डाल देंगे, ठीक है, सैंडविच बेच रहे हैं सैंडविच सारे डाल देंगे, मसाला पापड़ हो गया, पीनट हो गया, ये वो सब कुछ डाल देते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है, कस्टमर का वहाँ पे टाइम वेस्ट होता है और कस्टमर अपना टाइम वेस्ट वहाँ पे नहीं करना चाहता, क्योंकि वो चाहता है कि उसको कन्वीनियंस हो, वो जल्दी से जल्दी खाना ऑर्डर करे पाँच दस पंद्रह सेकंड के अंदर और वो अपना बाकी का काम आराम से करे, ठीक है। तो आपको कुछ ही सेलेक्टेड Dishes, आपका ऑफलाइन मेन्यू अलग हो सकता है, ऑनलाइन मेन्यू आपको अलग ही रखना है। अलग रखने का मतलब ये नहीं कि आप नई Dishes डालें, बट वही Dishes जो कि बहुत ज़्यादा चलती हैं, बीस से पच्चीस Dishes आप डालें और वो ऐसी सॉलिड Dishes डालें जो कि आपके वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा चलती हैं। आलतू फालतू की Dishes डाल के कुछ नहीं होता है, सिर्फ मेन्यू बड़ा हो जाता है और कस्टमर वहाँ पे कंफ्यूज हो जाता है। तो इस चीज़ का आपको वहाँ पे ध्यान रखना है। सिर्फ पच्चीस से तीस आइटम ही डालने हैं आपको अपने मेन्यू के अंदर ऑनलाइन स्विगी या जोमेटो पर। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है हमारा एड ऑन। एड ऑन आप लोगों ने देखा होगा, एड ऑन का मतलब होता है कि भैया मैं क्या और एक नई चीज़ ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। और आप लोग ये बहुत ही कम चीज़ों पे या लिमिटेड चीज़ों पे अप्लाई करते हो, बट अगर आप थोड़ा सा क्रिएटिव हो, थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हो, तो आप हर एक चीज़ पे एड ऑन कर सकते हो। यहाँ पे मैं एग्जाम्पल सैंडविच का लूंगा। सैंडविच के अंदर मैं बोलता हूँ मेरे पास चिकन सैंडविच है, ठीक है, तो एड ऑन में मैं डाल देता हूँ extra bread, extra stuffing, एक्स्ट्रा स्पाइसी, एक्स्ट्रा फ्राइज, ठीक है। और जितनी बार भी एक्स्ट्रा होगा वो 10 20 20 रुपए बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो वहीं अगर आप एक सैंडविच बेच रहे हो, एक ग्रिल्ड चिकन सैंडविच बेच रहे हो, ठीक है, और वहीं पे अगर मैं उसमें एक्स्ट्रा ब्रेड डाल देता हूँ, ठीक है, एक्स्ट्रा ब्रेड से क्या होगा, आप जो पहले 2 स्लाइस लगा रहे थे अब वो 3 स्लाइसेस हो जाएगा, ठीक है। जब वो 3 स्लाइसेस करेगा तो वो वहाँ पे उसके अंदर और एक्स्ट्रा स्टफिंग भी डलवाना चाहेगा, एक्स्ट्रा वेजिटेबल भी डलवाना चाहेगा, ठीक है। और वही जो एक सैंडविच हो सकता था सिर्फ 150 रुपये का, वो बढ़ के 220 रुपये का हो जाएगा। आप किसी भी चीज़ पे, किसी भी डिश पे ऐड ऑन कर सकते हैं, बट थोड़ा सा आपको यहाँ पे क्रिएटिव होना पड़ेगा। जनरली हम लोग ऐड ऑन नहीं करते, हम लोग सिर्फ एक बेवरेजेस डाल देते हैं, हम लोग बोलते हैं भैया ये ऐड ऑन, या फिर हम लोग केचप डाल देते हैं। बट आपको हर एक डिशेस, क्योंकि डिशेस सिर्फ वहाँ पे 25 है, 25 से ज़्यादा आपकी डिशेज ही नहीं है, तो हर एक डिशेस पे आपको ऐड ऑन लगाने हैं ताकि आपकी जो ऑर्डर वैल्यू है वो भी बढ़ जाए और आपके पास जो ऑर्डर की संख्या है वो भी आपकी बढ़ जाए। सबसे लास्ट हैक यहाँ पे जो है वो है कॉम्बोज का। सबसे ज़्यादा प्रेफर किए जाते हैं ऑनलाइन पे वो होते हैं कॉम्बो। कॉम्बो का मतलब होता है कि भैया आप एक चीज़ के साथ एक दूसरी चीज़ भी आपको मिल रही है, दोनों के कॉम्बिनेशन के साथ। यहाँ पे कॉम्बो के अंदर आपको एक के साथ एक, एक के साथ दो, तीन, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। बट कॉम्बो क्रिएट करने के कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहले आपको ये देखना है, जो भी आप कॉम्बो क्रिएट कर रहे हैं अपने पर्टिकुलर रेस्टोरेंट के लिए, आप कॉम्बो क्रिएट करें उससे पहले देखना है कि भैया आपके रेस्टोरेंट पे या आपके Cloud Kitchen पे जो एवरेज वैल्यू साइज है किसी भी एक ऑर्डर का क्या है। मान लीजिए मैं बोलता हूँ कि मेरे, मेरे रेस्टोरेंट पे, मेरे ऑनलाइन रेस्टोरेंट पे जो कस्टमर आते हैं वो मिनिमम 200 रुपये खर्च करके जाते हैं। तो यहाँ पे जो मैं कॉम्बो क्रिएट करने वाला हूँ वो कितना होगा, वो 200 से ऊपर और नीचे होगा, ठीक है। वो 100 रुपये का नहीं होगा कॉम्बो। तो जो 200 रुपये से मेरे पास जो कॉम्बो चलेंगे वो 180, 170 से होंगे और वो जाएंगे मेरे 250 या 300 तक, ठीक है। तो ये आपको इस प्रकार से कॉम्बो का प्राइस सेट करना होता है। ये ना कि आप कॉम्बो बना रहे हो 100 रुपये वाला, 99 रुपये वाला, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी कस्टमर आपके पास वहाँ पे आके 200 रुपये दे रहा है, तो भैया अब 200 से उसको बढ़ाना है, ना कि उसको घटाना है। हम लोग यही गलती करते हैं, हम लोग छोटे-छोटे आइटम्स के कॉम्बो बनाते हैं जो कि सिर्फ 100 रुपये का हो गया, 80 रुपये का हो गया, 99 रुपये का हो गया, और उससे हमको भी कुछ नहीं बचता है, ज़ोमैटो स्विगी को ही उससे बचता होगा और कस्टमर तो जरूर हैप्पी उससे होता होगा। दूसरा, जब आप कॉम्बोज क्रिएट कर रहे हैं तो आपको मेंशन करना है कि भैया ये जो कॉम्बो है वो 2 लोगों के लिए, 3 लोगों के लिए, ठीक है। क्योंकि अधिकतर लोग क्या करते हैं, जब वो कॉम्बो मंगाते हैं तो अपने फ्रेंड्स को भी इन्वाइट करते हैं या 2-3 लोग एक साथ खा रहे होते हैं, तो उनसे उनको ये भी मालूम पड़ेगा कि भैया ये कॉम्बो 2 लोगों के लिए है, 3 लोगों के लिए। तो ये वाला आपको ज़रूर पॉइंट यहाँ पे नोट करके रखना है। यही सारे टिप्स और ट्रिक्स आपको यूज़ करने हैं अपनी ऑनलाइन मेन्यू के ऊपर, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ जब आप इंप्लीमेंट करोगे तो आप देखोगे आपकी जो ऑर्डर्स की संख्या है वो बढ़ने लगी है और आपका जो एवरेज ऑर्डर साइज है मनी वाइज वो भी बढ़ने लगा है। इसके अलावा अगर आपके पास कुछ भी क्वेश्चन हो, कमेंट्स हो, आप नीचे लिख सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सएप पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।